हेलो फ्रेंग्स देजिस मिकार के और आप देख रहे हैं श्रेश्ट भारत फर्स्ट अपरिल को फूल्स डे क्यों मनाय जाता है ये तो किसी को शायद ही पता हो लेकिन इस दिन को मनाने के लिए सब के सब आतूर रहते हैं तो हमने भी सोचा कि क्यों ना सितारों की साथ प्रेंक प्रेंक खेला जाए तो आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ ऐसे प्रेंक्स जो सितारों ने अपने ही को स्टार्स के साथ किया है इन लोगों के पास जितना विजी शुडियूल है उतना ही ये लोग मजाग मस्ती भी करते हैं सेट पर इस मामले में बी टाउन के खिलाडी कुमार सबसे पहले नंबर पर है अक्षे कुमार जॉली एलल बी टू में हुमा कुरेशी के साथ नजर आये थे साथ में काम करते करते दोनों में अच्छी पनने लगी लेकिन अक्षे कुमार ने हुमा पर ऐसा प्रैंक किया कि हुमा नारास हो गई दरसल हुआ ये कि मौका मिलते ही अक्षे ने हुमा का फोन चुरा लिया और कई वॉलिवुड स्टार्स को मैरिज प्रपोजर भेज दिया ओ नो बट येस ही डिडिट पर जब हुमा को ये बात पता चली तो उन्हें सब को मैसेज कर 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 के माफी मागनी पड़ी और सफाई देनी पड़ी लेकिन हुमा अक्षे की इन हरकतों की वज़े से काफी नाराज भी हो गई थी अरे-अरे ये सरिफ हुमा के साथ नहीं किया अक्षे ने इसके बाद गोल्ड फिल्म के सेट पर मॉनी रोय के साथ भी इन्होंने गजब का प्रैंक किया अक्षे ने मोनी को फोन किया और प्रिटेंड किया कि वो एक रिपोर्टर है मोनी भी रिपोर्टर समझकर उनसे बाते करने लगी लेकिन काफी वक्त के बाद एक्ट्रिस को लगा अरे ये तो अक्षे की आवाज है फिर जो हुआ वो तो आप समझी सकते हैं नहले पे दहला तो सुनाओगा आपने ऐसा ही कुछ हुआ एक बार अक्षे के साथ और किया किसने दवंगल सुनाक्षी ने दरसल एक प्रेस कॉन्फरेंस के दोरान मेडिया से बातचीत करते हुए सुनाक्षी ने धीरे से आक्षे कुमार को कुर्सी से गिरा दिया उपस हालाकि इस पर मजाग करते हुए सुना ने कहा था अगर लोग मुझे परिशान करते हैं तो मैं यही करती हूँ तो वहीं प्रैंक करने के मामले में रनवीर कपूर भी किसी से कम नहीं है यह जवानी है दिवानी याद है आपको उसमें एक सीन में अदित्य रायकपूर और कलकी कोचलीन को शौट ग्लास से शराब पीते हुए शौट देना था ऐसे सीन्स के लिए असली शराब की जगा पानी का इस्तमाल किया जाता है लेकिन रनवीन ने पानी के जगा उस ग्लास में सच में शौट भर दिये फिर क्या था आदित्य और कलकी ने उसे पानी समझ कर पी लिया तो हमारे सिंगं भी मजाग मस्ती में कम नहीं है वैसे तो सीरिस रहते हैं कम बात करते हैं पर जब मस्ती के मूड में आते हैं तो फुल मस्ती करते दिखते हैं अजय देवगर्ण ने सन ओफ सर्दार के सेट पर को स्टार को लाल मिर्च पाउडर का पेस्ट गाजर का हलवा बोल कर पेश कर दिया सोचिए जिसने भी खाया होगा उसका क्या हाल हुआ होगा अई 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 यह सुनकर मेरे कान नाक से धुआ निकल रहा है यानि सेलेप्स भी प्रैंक करने में माहिर है काफी देखना आज आपके साथ कोई प्रैंक न हो जाए बागी ऐसे ही लेटर्स न्यूस से अपडेटेटर रहने एक लिए सब्सक्राइब करें श्रेष्ट भारत को श्रेष्ट भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेष्ट भारत